हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Study Home पर। दोस्तों, क्लास सेवन्थ के मैथ्स के इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे मैथ्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पाइथागोरस प्रमेय। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल Study Home सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं पाइथागोरस प्रमेय। सबसे पहले जान लेते हैं पाइथागोरस के बारे में। दोस्तों पाइथागोरस एक यूनानी गणितज्ञ थे जिन्होंने हमें समकोण त्रिभुज के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गुण के बारे में बताया था, जिसको हम पाइथागोरस प्रमेय के नाम से जानते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय को समझने के लिए सबसे पहले हमको समझना होगा समकोण त्रिभुज को। तो दोस्तों समकोण त्रिभुज कौन सा होता है? जिस त्रिभुज में कोई एक कोण 90 डिग्री का होता है वह समकोण त्रिभुज कहलाता है। आप चित्र में देख सकते हैं हमारे पास त्रिभुज है ए बी सी और यहाँ पे आप देख सकते हैं बी कोण जो कि राइट एंगल है, यानी 90 डिग्री का है। तो इस तरह से ये त्रिभुज ए बी सी समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में 90 डिग्री के सामने वाली भुजा यानी 90 डिग्री एंगल यहाँ पे है और इसके सामने वाली भुजा है हमारे पास ए सी। तो ए सी भुजा जो सबसे बड़ी बड़ी वाली भुजा होती है वो कर्ण कहलाती है, कर्ण, कर्ण कहलाती है और बाकी दो भुजाएं इस त्रिभुज के पाद कहलाते हैं या लेग्स ऑफ ट्रायंगल। इनको हम लंब और आधार के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय क्या बताती है हमको, आइए जानते हैं। दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार किसी समकोण त्रिभुज के कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल, यानी समकोण त्रिभुज हमारा ए बी सी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है और इसके कर्ण, कर्ण है ए सी और ए सी पे बना हुआ वर्ग है ये, ये वाला। तो उस त्रिभुज की अन्य दो भुजाओं पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है, यानी कि इस वाले वर्ग का क्षेत्रफल और इस वाले वर्ग का क्षेत्रफल, इन दोनों का टोटल करें तो इसके बराबर आएगा। यानी कि अगर हम मान लें कि ए सी जो है उसकी लंबाई ए है, ए, और ए बी की लंबाई हमने मान ली बी और इसकी लंबाई मान ली सी, तो इस तरह से इस वर्ग का क्षेत्रफल हुआ ए स्क्वायर और इस वाले वर्ग का हुआ जो ए बी बना हुआ है बी स्क्वायर और जो बी सी पे बना हुआ है उसका क्षेत्रफल हुआ सी स्क्वायर। तो इस तरह से ये प्रमेय हमको क्या बताती है कि कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल, कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल है हमारा ए स्क्वायर और इसके जो अन्य दो भुजाओं पर बना बना हुआ वर्ग है उनका क्षेत्रफल है B square plus C square. तो इस तरह से ये प्रमेय हमें बताती है कि किसी समकोण त्रिभुज के कर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल उस त्रिभुज की अन्य दो भुजाओं पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है। तो आगे हम इसे समझेंगे कि ये किस तरह से होता है।
हम इसको करके देखेंगे कि क्या ये किस तरह से इसका सत्यापन हम कर सकते हैं। इसके सत्यापन के लिए हम क्या करेंगे कि ए बी सी नाप का, यानी कि मान लीजिए हमने ए ले लिया पाँच और बी सी में से हम ले सकते हैं चार, ये मान लीजिए ये चार ले लिया और ये तीन ले लिया। इस तरह का त्रिभुज लेंगे कोई ए बी सी जिसकी जो साइड हैं पाँच, चार और तीन, इस तरह से होंगी। तो इस तरह के हम आठ त्रिभुज आठ त्रिभुज बनाएंगे एक तरह के, जिनकी भुजाएं तीन, चार, पाँच होंगी। और इसके अलावा क्या करेंगे कि दो वर्ग बनाएंगे बी प्लस सी की नाप के। बी प्लस सी यानी तीन प्लस चार, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, दोनों को जोड़ के सात, सात मान लीजिए सेंटीमीटर हमने माना है, तो सात सेंटीमीटर वर्ग, सात सेंटीमीटर लंबाई की भुजा वाले वर्ग बनाएंगे दो। और आगे हम क्या करेंगे इनमें कि ये जो आठ त्रिभुज हमने बनाए हैं उन्हें इस तरह से इसमें रखेंगे कि जो बी बी साइड है, यानी कि जो चार वाली साइड है वो चार पे आए और तीन वाली साइड तीन पे आए। इस तरह से हम पहले वर्ग में चार त्रिभुज रख देंगे। एक हमने यहाँ पे रखा हुआ है, दो, तीन और चार, ये चार त्रिभुज हम इस तरह से रखे हुए हैं और चार ही त्रिभुज हम इस तरह से इसमें रख देंगे। चार त्रिभुज हो गए, ये पांचवा हो गया, छठा, सातवां और आठवां, आठ त्रिभुज हमने दोनों वर्गों में रख दिए। तो यहाँ पे जो ये साइड आएगी, ये साइड हमारी ए है, यानी कि हम कह सकते हैं पाँच है जो हमने ली थी तीन चार पाँच, क्योंकि यहाँ पे चार हो गया, ये तीन हो गई और ये पाँच। तो इस तरह से हम रखेंगे कि अंदर जो है ए साइड आएगी, यानी कि पाँच पाँच जो साइड है वो अंदर आएगी, यानी कि ये पाँच की भुजा वाला वर्ग बन जाएगा, पाँच सेंटीमीटर की भुजा वाला वर्ग बन गया। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इसका जो क्षेत्रफल हुआ वो हुआ पच्चीस। और इसी तरह से चार त्रिभुज हमने इधर वाले त्रिभुज में वर्ग में रख दिए इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब ये भुजा हमने चार ले रखी है, ये तीन ले रखी है और ये है हमारी पाँच, तो चार के सामने की भुजा चार होगी और ऐसे ही ये बी, ये बी वाली भुजा है तो ये भी चार होगी, तो चार चौक सोलह, इसका जो क्षेत्रफल होगा सोलह होगा। और इस तरह से ये तीन वाला वो बचा हमारे पास, तीन की भुजा वाला वर्ग, तो ये होगा तीन तीन नौ। तो इस तरह से हम देखेंगे कि यहाँ पे जो वर्ग है, जो बचा हुआ वर्ग है, क्योंकि सेम ही हमने सेम ही साइड के वर्ग बनाए हैं और सेम ही आठ त्रिभुज बनाए हैं, जिनमें से चार त्रिभुज हमने इसमें रख दिए और चार त्रिभुज इसमें रख दिए। तो जो बचा हुआ एरिया है वो दोनों का बराबर होगा, यानी कि ये वाला एरिया इस वाला एरिया प्लस इस वाले एरिया के बराबर होगा। हम देख सकते हैं कि यहाँ पे नौ है सी स्क्वायर हमारा नौ होगा और बी स्क्वायर होगा सोलह। तो इस तरह से सोलह और नौ कितने होते हैं? पच्चीस। ये पच्चीस होगा और ये भी पच्चीस है। तो दोनों एरिया जो है वो बराबर होंगे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ए स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर बराबर B square plus C square. और इसे हम दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि कर्ण का स्क्वायर, क्योंकि ये जो है, ये जो साइड है वो उस त्रिभुज की कर्ण थी, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो इस तरह से हम देख सकते हैं, इसको सत्यापित कर सकते हैं। और इसके बाद बात करेंगे पाइथागोरियन त्रिक की। तो पाइथागोरियन त्रिक क्या होती है? किसी समकोण त्रिभुज की समकोण बनाने वाली भुजाओं की लंबाई टू एन और एन स्क्वायर माइनस वन है, तो उसके कर्ण की लंबाई एन स्क्वायर प्लस वन होगी। यानी कि दो अगर भुजाएं हमें दी हुई हैं तो तीसरी भुजा एन स्क्वायर प्लस वन होगी। जो कर्ण, जो तीसरी भुजा होगी कर्ण, उसकी लंबाई एन स्क्वायर प्लस वन होगी। और इस तरह से क्या हो जाएगा, टू एन स्क्वायर, ये छोटी वाली भुजाएं हैं, टू एन और एन स्क्वायर माइनस वन, इन दोनों का स्क्वायर करेंगे हम तो क्या आएगा, ये एन स्क्वायर प्लस वन के स्क्वायर के बराबर आएगा। उदाहरण के लिए मान लीजिए तीन चार पाँच है, जैसे कि हम अभी हमने देखा था, तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर बराबर क्या होगा, पाँच का स्क्वायर। तो तीन तीन नौ और चार चौक सोलह और पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस। तो इस तरह से पाइथागोरियन त्रिक होती हैं। इस तरह हम और भी अन्य पाइथागोरियन त्रिक ज्ञात कर सकते हैं। अगर हमें ये सूत्र याद है कि अगर दो भुजाएं टू एन है और एन स्क्वायर माइनस वन है तो कर्ण क्या होता है, एन स्क्वायर प्लस वन, और जहाँ पे एन बड़ा है एक से, यानी एन हमेशा एक से बड़ा लेना है। पाइथागोरियन त्रिक हम कैसे आ, आगे ज्ञात कर सकते हैं? मान लीजिए हमें पाइथागोरियन त्रिक दी हुई है तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, यानी यदि ए बी सी पाइथागोरियन त्रिक है तथा के एक धन पूर्णांक है तो ए के बी के और सी के भी पाइथागोरियन त्रिक होगी। कैसे? यानी कि ये तीन चार पाँच हमको दी हुई है तो हम अन्य भी इनकी सहायता से पाइथागोरियन त्रिक ज्ञात कर सकते हैं। यानी किसी एक संख्या से गुणा कर दें, इसमें मान लीजिए दो से गुणा कर देते हैं सब में, तो क्या हो जाएगी, तीन दूनी छः, चार दूनी आठ और पाँच दूनी दस, यानी छः आठ दस, ये भी एक पाइथागोरियन त्रिक होगी। और इसके अलावा अगर हम तीन से गुणा करें तीनों को तो तीन तिया नौ, चार चौक सोलह और पाँच पंजे पच्चीस, तो इस तरह से ये भी एक नौ सोलह और पच्चीस पाइथागोरियन त्रिक होगी। और अन्य भी हम ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए चार से हम गुणा करते हैं इसको तो क्या आएगी पाइथागोरियन त्रिक, चार तिया बारह, तीन में गुणा करेंगे तो बारह आएगा, और चार चौक सोलह, सोलह आएगी और पाँच पंजे पच्चीस, यानी बारह सोलह और पच्चीस, ये भी एक पाइथागोरियन त्रिक है। इस तरह से हम अन्य पाइथागोरियन त्रिक भी ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब शुरू इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं।
एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है, चित्र में कोण बी समकोण है। चित्र में बी कोण समकोण है, यानी कि 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे बी पे बना हुआ है और भुजा सी ए की माप ज्ञात करनी है हमको। सी ए हमको पता करना है, सी ए कौन सा है, ये, और 90 डिग्री के सामने वाली जो भुजा होती है वो क्या होती है, कर्ण होती है, कर्ण। दो भुजा हमको दी हुई है, तीसरी भुजा हमको ज्ञात करनी है। तो जैसे कि हमने बात की कि कर्ण का स्क्वायर क्या होता है, बड़ी वाली भुजा का स्क्वायर क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का स्क्वायर होता है अन्य दो भुजाओं का स्क्वायर, यानी कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो ये हमें पता करना है कर्ण का स्क्वायर यानी कि ए सी स्क्वायर हमको पता करना है, और लंब है हमारा यहाँ पे मान सकते हैं हम छः। दोस्तों लंब वो भुजा होती है जो आधार के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है, तो हम मान सकते हैं ए बी को लंब मान सकते हैं, यानी ए बी वर्ग, और यह है आधार हो गया हमारा बी सी, बी सी वर्ग। तो ए सी वर्ग क्या होगा, ए बी वर्ग है हमारा छः का वर्ग, और बी सी है हमारा, बी सी क्या है, आठ का वर्ग। तो छः छः छत्तीस, इसका वर्ग हो जाएगा छत्तीस, और आठ अट्ठे चौंसठ इसका वर्ग हो जाएगा, और ए सी हमको पता करना है, तो छत्तीस और चौंसठ क्या होगा, ये हो जाएगा सौ ए सी स्क्वायर। अब हमें पता है कि सौ जो है वो है दस का वर्ग, सौ क्या है, दस का वर्ग है, तो दस का वर्ग है, इसलिए हम लिख सकते, यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वर्ग से वर्ग को कैंसिल कर देंगे, तो ए सी बराबर हो जाएगा हमारा दस, यानी कर्ण हो गया हमारा दस, ये भुजा आ गई दस सेंटीमीटर। ऐसे ही अगला सवाल हम देखेंगे, चित्र में कोण ए समकोण है तो ए बी की माप होगी। यहाँ पे आपकी बार हमको ए समकोण दिया हुआ है और ए बी की माप हमसे पूछी गई है, तो पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय हमको क्या बताती है कि आधार का वर्ग, सॉरी कर्ण का वर्ग होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। और हम इसको पक्षांतर करके हमें क्योंकि अब की बार निकालना है, हम कह सकते हैं आधार, इस आधार का वर्ग निकालना है, <clears throat> तो हम क्या करेंगे, कर्ण का वर्ग माइनस लंब का वर्ग कर देंगे, लंब का वर्ग, तो हमारा आधार का वर्ग आ जाएगा। जब छोटी वाली भुजा का, छोटी वाली भुजा हमको निकालनी होती है तो कर्ण में से घटा देते हैं, और कर्ण निकालना होता है तो दोनों छोटी भुजाओं को हम जोड़ देते हैं। तो कर्ण स्क्वायर क्या होगा, कर्ण है हमारा ये तेरह, तेरह का स्क्वायर, और लंब है हमारा बारह का स्क्वायर, तो हमारा आ जाएगा आधार यानी कि ए बी।
क्या आ जाएगा ए बी का स्क्वायर। तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर, वन सिक्स नाइन, और एक सौ बारह का होता है एक सौ चवालीस बराबर ए बी वर्ग। एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस घटेगा तो बचेगा हमारा नौ में से चार गया तो पाँच और छः में से चार गया दो, पच्चीस। तो हम इसको कर सकते हैं ए बी वर्ग बराबर पच्चीस, और पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच का वर्ग, पाँच का वर्ग, और यहाँ पे हम वर्ग से वर्ग को एक हटा देंगे तो ए बी बराबर हो जाएगा पाँच। तो यहाँ पे ए बी क्या हो गया हमारा पाँच सेंटीमीटर, ये वाली भुजा पाँच सेंटीमीटर होगी। और इसके बाद अगला सवाल लेंगे। अगला है त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एबीसी में कोण एबीसी समकोण है। एबीसी, एबीसी का मतलब है ये वाला कोण। यदि ए बी बराबर सात सेंटीमीटर और बी सी बराबर चौबीस सेंटीमीटर हो, ए बी हमको दिया हुआ है सात और बी सी दिया हुआ है चौबीस, तो सी ए की लंबाई पूछी गई है हमसे। इसकी लंबाई हमको बतानी है कि इसकी लंबाई कितनी होगी। तो दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय से होता है हमारा, अगर इस त्रिभुज में देखें त्रिभुज ए बी सी में क्या होगा, ए सी वर्ग बराबर होगा ए बी वर्ग प्लस बी सी वर्ग, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग। तो यहाँ पे ए सी हमसे पूछा गया है, ए सी या सी ए हम कह सकते हैं, सी ए भी लिख सकते हैं इसको और ए सी भी लिख सकते हैं। तो सी ए स्क्वायर क्या होगा हमारा, ए बी, ए बी यानी सात का स्क्वायर और बी सी यानी चौबीस का स्क्वायर। तो सात सत्ते होंगे उनचास और चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर। जब चौबीस में चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे पाँच सौ छिहत्तर आएगा और इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये आएंगे नौ छः पंद्रह का पाँच, चार सात ग्यारह बारह और पाँच और एक छः, छः सौ पच्चीस। तो सी ए का स्क्वायर आ गया हमारा छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस को हम लिख सकते हैं छः सौ पच्चीस होता है पच्चीस का स्क्वायर, और इसके से स्क्वायर काट लेंगे हम, यानी ये से कट जाएगा, और या फिर हम कह सकते हैं कि दोनों और वर्गमूल लेने पर, क्योंकि वर्गमूल हम इसलिए यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि सातवीं क्लास में वर्गमूल होते नहीं है, आठवीं क्लास में होते हैं वर्गमूल, तो इसलिए हम कहेंगे कि सी ए का वर्ग इसके वर्ग को हटा देगा, यानी सी ए बराबर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर हमारा आ जाएगा। ये साइड हो गई हमारी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। इसी तरह हम आगे भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, आयत ए बी सी डी में विकर्ण सी ए बीस सेंटीमीटर है और ए बी सोलह सेंटीमीटर है, तो बी सी की लंबाई ज्ञात करनी है। बी सी ये वाली साइड हमको ज्ञात करनी है। तो आइए, जैसे कि हम देख रहे हैं कि <clears throat> आयत ए बी सी डी, आयत हमको ए बी सी डी दिया हुआ है, और हम जानते हैं कि आयत की जो आयत के सभी एंगल 90 डिग्री के होते हैं, यानी कि ये एंगल भी 90 डिग्री का होगा, ये भी 90 डिग्री का होगा, और ये भी कंप्लीट 90 डिग्री का होगा, और ये भी 90 डिग्री का होगा। तो हम कह सकते हैं कि जो त्रिभुज ए बी सी है, जो त्रिभुज ए बी सी है वो एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज। और समकोण त्रिभुज में हम पाइथागोरस प्रमेय अप्लाई कर सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय क्या बताती है हमें कि अगर इस त्रिभुज में देखें हम तो ए सी वर्ग बराबर ए बी वर्ग प्लस बी सी वर्ग, ये पाइथागोरस प्रमेय से होगा। तो पाइथागोरस प्रमेय से हम बी सी स्क्वायर आसानी से निकाल सकते हैं। हम लिखेंगे बी सी स्क्वायर बराबर ए सी स्क्वायर, मतलब ए बी को इधर भेज देंगे माइनस में, तो ए बी वर्ग माइनस में हो जाएगा, और ए सी, ए सी है हमारा बीस का वर्ग और ए बी है हमारा सोलह का वर्ग। बीस का वर्ग होता है चार सौ और सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन। जब इसको घटाएंगे हम तो क्या बचेगा, एक सौ, जीरो में से चार घटेगा तो यहाँ पर छः बचेगा, छः घटेगा चार बचेगा, फिर नौ में से पाँच घटेगा तो चार बचेगा, और एक सौ चवालीस, इस तरह से एक चवालीस बचेगा। और इस तरह से फिर हम बी सी का जब मान निकालेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं बारह का वर्ग, क्योंकि हमें वर्ग हटाना है बी सी का, तो इसलिए हम इसको वर्ग के रूप में लिख लेते हैं और वर्ग से वर्ग हटा देंगे तो बी सी बराबर बारह। इस तरह से बी सी हमारे पास आ गया बारह सेंटीमीटर।
और अगला सवाल लेंगे अब। अगला सवाल है, पैंसठ डेसीमीटर लंबी सीढ़ी का दीवार से दीवार से 25 डेसीमीटर हटा के लगा गया, लगाया गया है। तो दीवार के आधार से सीढ़ी के ऊपरी सिरे की ऊंचाई बताओ। मान लीजिए ये एक दीवार है और सीढ़ी से लगाई गई है इस तरह से, मान लेते हैं हम, और दीवार के आधार से पैंसठ डेसीमीटर लंबी सीढ़ी है, ये पैंसठ है डेसीमी, ठीक है, और ये इस तरह से लगाई गई है पैंसठ डेसीमीटर हटाकर, सॉरी पच्चीस डेसीमीटर हटाकर, पच्चीस डेसीमीटर हटा के लगाई गई है ये। तो हमें क्या बताना है कि दीवार के आधार से, दीवार के आधार से सीढ़ी के ऊपरी सिरे, मतलब ये ये हमको लंबाई, ये हमें बताना है। तो हम मान लेंगे कि ये एक एबीसी त्रिभुज है और यहाँ पे सी नाइन्टी डिग्री का एंगल बनेगा, क्योंकि कोई भी दीवार वगैरह जो सीधी खड़ी होती है नाइन्टी डिग्री पर खड़ी होती है, तो एक समकोण त्रिभुज की तरह काम करेगा। तो हम लिख सकते हैं कि समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज एबीसी में, समकोण त्रिभुज एबीसी में क्या है, हमें निकालना है एसी वर्ग। एसी वर्ग जब हमें छोटी भुजा निकालनी होती है कोई भी, तो कर्ण में से उसको हटा देते हैं दूसरी वाली भुजा को, तो ये होगा ए बी वर्ग माइनस बी सी वर्ग, बी सी वर्ग। तो ए बी है हमारा यहाँ पे, हमें ए सी निकालना है, तो ए बी है हमारा पैंसठ स्क्वायर माइनस ए सी है हमारा पच्चीस, तो पैंसठ का वर्ग, पैंसठ से पैंसठ के मल्टीप्लाई करेंगे हम। तो दोस्तों आ, मैं आपको एक शॉर्टकट बता दूं यहाँ पे, पैंसठ जब इस तरह से दो अंक वाली इस तरह की संख्या का वर्ग करना होता है जिसके इकाई का अंक पाँच हो, तो इकाई के अंक का हम पहले वर्ग करते हैं, पाँच का वर्ग होगा पच्चीस, और <clears throat> आगे क्या आएगा इसके, तो इसको ज्ञात करने के लिए हम छः से जो अगला अंक होता है, दहाई का अंक होता है, उससे एक बढ़ा के उसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी छः है यहाँ पे तो छः में सात से मल्टीप्लाई कर देंगे, छः गुणा सात कर देंगे, छः सत्ते बयालीस, तो ये हो गया बयालीस सौ पच्चीस। और पच्चीस का वर्ग हम जानते ही हैं, या फिर हम ट्रिक से अगर इसको करें वर्ग तो पाँच पंजे पच्चीस हो गया, और दो में मल्टीप्लाई कर देंगे तीन का, एक अगले वाले नंबर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो तिया छः, तो इस तरह छः सौ पच्चीस आ गया। और जब हम घटाएंगे बयालीस सौ पच्चीस में से छः सौ पच्चीस को, तो कितना बचेगा, पाँच में से पाँच यानी जीरो जीरो और बयालीस में छः गए तो छत्तीस सौ, छत्तीस सौ ये बचेंगे। तो ए सी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं, छत्तीस सौ को हम लिख सकते हैं साठ का स्क्वायर, छः छः छत्तीस, यहाँ पे स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा और ए सी बराबर आएगा सिक्सटी सेंटीमीटर, सिक्सटी, यानी दीवार के आधार से, दीवार के आधार से सीढ़ी के ऊपर वाले सिरे की ऊंचाई है साठ सेंटीमीटर, साठ सेंटीमीटर। अब अगला सवाल लेंगे। आगे है कि पाइथागोरन त्रिक, पाइथागोरियन त्रिक छांट कर लिखिए। इसमें से हमको छांटना है कि कौन कौन से पाइथागोरियन त्रिक हैं और कौन कौन से नहीं है। तो हम देखेंगे पाँच बारह तेरह, पहला वाला ले लेते हैं। पहले पहला है पाँच बारह तेरह, तो पहला है पाँच बारह और तेरह। इसमें हमको ये चेक करना है कि सबसे बड़ी वाली भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्ग के बराबर है कि नहीं है। तो पाँच का वर्ग प्लस बारह का वर्ग तेरह के वर्ग के बराबर होना चाहिए अगर ये पाइथागोरियन त्रिक है तो। तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस और बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस और तेरह का वर्ग होता है एक सौ उनहत्तर। तो पच्चीस और एक सौ चवालीस होते हैं पाँच चार नौ और दो चार छः एक सौ उनहत्तर, यानी कि ये पाइथागोरियन त्रिक है। हम कह सकते हैं कि पाँच बारह तेरह पाइथागोरियन त्रिक है। अब सात आठ पंद्रह को चेक करते हैं। दूसरा सात का वर्ग प्लस आठ का वर्ग होना चाहिए पंद्रह के वर्ग के बराबर। तो चेक कर लेते हैं, सात सत्ते उनचास होते हैं और आठ अट्ठे होते हैं चौंसठ और पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस। तो उनचास नौ चार तेरह और चार छः दस ग्यारह, ये हुआ एक सौ तेरह और इधर हुआ दो सौ पच्चीस, तो जो कि बराबर नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि ये एक पाइथागोरियन त्रिक नहीं है। और छः सात आठ को हम चेक करेंगे, छः सात आठ, छः सात आठ को, तो छः छः छत्तीस, छः का वर्ग करेंगे, सात का वर्ग करेंगे, ये होना चाहिए आठ के वर्ग के बराबर। तो छः छः छत्तीस होते हैं और सात सत्ते उनचास होते हैं और आठ अट्ठे होते हैं चौंसठ। तो छत्तीस उनचास, नौ छः पंद्रह का पाँच, चार तीन सात और एक आठ, पचासी हो गए और इधर है चौंसठ जो कि बराबर नहीं है, तो हम कह सकते हैं छः सात आठ भी पाइथागोरियन त्रिक नहीं है। और चौथा है तीन चार पाँच, इसको चेक करना है, सबसे बड़ी वाली भुजा के बराबर होनी चाहिए दोनों का वर्ग, तीन चार का, तो तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस, नौ और सोलह पच्चीस और इधर भी पच्चीस है, left hand side right hand side बराबर है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये पाइथागोरियन त्रिक है। तो दोस्तों इस तरह से ये एक्सरसाइज यहीं पे समाप्त होती है। हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।